सब्सक्राइब कीजिए टेकन और व्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाएए हिंदी टेकनिकल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए आज के इस वीरो में हम करेंगे PUBG टेस्ट याज़फोंस के ऊपर Ebi Note 7 Pro, Galaxy M40, Realme 3 Pro और Note 7S तो वीडियो को हम स्राट करेंगे चाल फॉंस में Benchmark score चेक करके और चला लेते है Antidoo Benchmark और हर एक फोन में चला लेते है Benchmark तो Benchmark score जैसे आप देख सकते है, Note 7 Pro में हमें मिला है 1,77,000, Galaxy M40 में 1,71, Realme 3 Pro में हमें मिला है 1,54,000, जहां Note 7S में 1,40,000 तो नाव हम गेमिंग स्टार्ट करने से पहले चेक कर लेते है, हर एक फोन की बैटरी लेवल, तो दोसरो, Note 7 Pro में बैटरी है 92% में, Galaxy M40 में है 90%, Realme 3 Pro चल रहा है और 94% जहां Note 7S में गेमिंग स्टार्ट करने से पहले बैटरी लेवल है on 84% और तो लेट के ऊपर में हमारा Redmi Note 7 Pro, उसके नीचे है Galaxy M40, राइट के ऊपर में रहेगा हमारा Realme 3 Pro और उसके ठीक नीचे है Note 7S तो हम हर एक फोन में ग्जाक्ली सेम टाइम पे चला लेंगे PUBG, तो चला लेंगे PUBG in 3, 2, 1, go! Note 7 Pro में पहले लोड हो गया PUBG, उसके ठीक 3 सगंड में Realme 3 Pro ने भी लोड कर लिया PUBG, नेक्स्ट लोड हुआ Note 7S में जिसके एक सगंड में हमें मिला PUBG का मेन मेनू Galaxy M40 में न्वेज तो नाओ पहले देख लेते हर एक फोन की Graphics settings तो जैसे आप देख सकते हैं यहां पर हर एक फोन में मैकसिम HD Graphics और High Framerate तक Option मिलता है और हर एक में हम HD और High में सेट कर देता है तो यहां से बैक करके हर एक में चला लेते हैं स्कौर्ड मैच और अभी देख लेते हर एक की गेमिंग पर्फॉर्मेंस दोस्तों M40 में नेट्रोक किशुस के वज़े से मैच स्टार्ट करने के टाइम रिक्वेस्स टाम डाउट दिखा रहा है तो इसलिए हम PUBG को एक बार रिस्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों दूसरे PUBG टेस्स की तरह हम एक एक करके फोन में नॉर्मली गेम को 30 मिंस तक खेलेंगे और देखेंगे हर एक की PUBG परफोर्मेंस और अट दे एंड टोटल दो घंटा PUBG हर एक में चलाने के बाद चेक करेंगे बैटरी ड्रेनेज तो स्टार्ट करते है Redmi Note 7 Pro से तो यह Note 7 Pro में PUBG में नॉच हाइड नहीं हुआ है जो बढ़िया है और अगर बात करें परफोर्मेंस की तो अभी अल्मोस्त तीन मैना Note 7 Pro को हम यूज कर रहे है और इन तीन मैने में हमें इसमें पाथ सॉफ्ट्वेर अपडेट मिला है अगर बात करें गेमिंग की तो इस फोन में आपको 35 fps मिलता है तो अगर बात करें हीटिंग की तो जैसे हमने पिछली बार भी कहा है कि ज्यादा टाइम पुबजी गेमिंग के बाद आपको कुछ ज्यादा ही फील होगा पीछे की ग्लास प्लेट में और सबसे ज्यादा कैमरा सेंसर के वहां आपको हीटिंग फील होता है तो 30 minutes तक Note 7 Pro में पुबजी खेलने के बाद इसे अभी यहां पर रख देते हैं और देख लेते हैं पुबजी गेम प्ले नोट 7S में तो Note 7 Pro की तरह इसमें भी notch height नहीं हुआ है और Note 7S में हमें मिलता है Snapdragon 660 पर फिर भी आपको high settings में काफी अच्छा playable experience मिलता है इस फोन में जी हां आपको इसमें PUBG खेलने के टाइम मुवमेंट्स में Note 7 Pro की तरह वैसा smoothness नहीं मिलेगा पर येस इसमें भी आपको decent performance किसी तरह की lag या फी stuttering के बिना ही देखने को मिल जाता है वैसे Note 7 Pro की तरह इसमें भी हमें मिलता ही glass pack और as usual more than 20 minutes के बाद कुछ ज्यादा heating फिल होगा glass pack plate में दोस्तों अगे 30 minutes तक PUBG को Note 7S में खेलने के बाद ना इसे यहां पर रख देते हैं और देख लेते PUBG gaming experience almost more than 2 months के बाद Realme 3 Pro में आल राइट तो आप देखी सकते हैं कि Realme 3 Pro में यहां पर हमें full screen view मिलता है और जैसे हमने last time की PUBG test में भी देखा है कि इसमें PUBG खेलने के टाइम बहुत ही मज़ा आता है क्यूंकि PUBG इसमें एकदम super smooth चल रहा है इसमें PUBG experience आपको बहुत ही बड़े लगया क्यूंकि जैसे आप देखी सकते हैं के camera के पीछे बैट के भी हमें काफी सारा kills मिल रहा है और PUBG जैसे game खेलने के time आपको जो सारा problems दिखाई देता है lag, stuttering या फिर कोई भी issues जो आपको दिखाई देता है वैसा कुछ आपको Realme 3 Pro म PUBG खेलने के time दिखाई नहीं देगा, around 35-40 fps जैसा gaming experience मिलता है और कई पे आपको major lag दिखाई नहीं देगा Realme 3 Pro में PUBG खेलने के time, दोस्तों अगे 30 मिनिस तक PUBG खेलने के बाद finally चले जाते हैं हमारे Galaxy M40 में, okay तो सबसे पहले हम देख सकते हैं कि या पे punch hole camera के लिए हमें full screen view नही दे रहा है, now बात करें gaming experience की तो इसमें PUBG ठीक ठाक चल रहा है, कभी-कभी थोड़ा बहुत frame drop दिखाई दे रहा है, पर overall decent performance है जिससे आपको playable gaming experience इस phone में मिल जाता है, around 30 fps जैसा gaming experience हम मिल रहा है, पर again जैसे हमने कहा, कभी-कभी आपको 1-2 second के लिए frame drop नजर में आएगा M40 मे PUBG खेलने के टाइम, now ज्यादा इसमें PUBG खेलने के बाद पीछे camera के वहां आपको heating feel होता है, और punch hole cutout के वहां भी आपको थोड़ा बहुत heating feel होता है, दोस्तों overall M40 की PUBG gaming मुझे average लगा है, क्योंके Note 7 Pro की तरह इसमें भी हमें मिलता है Snapdragon 675 और इसमें हमें 6GB RAM भी मिलता है, पर to be on this Note 7 Pro में same CPU और 4GB RAM होने के बाद भी हमें better gameplay experience देखने को मिला है Redmi Note 7 Pro में, anyways, again 30 minutes तक PUBG Galaxy M40 में खेलने के बाद, now चले जाते है home screen में और देख लेते हर एक की battery level, alright, 2 घंड तक हर एक phone में PUBG खेलने के बाद, Note 7 Pro में battery level है on 62%, मतलब 2 घंड अपजी खेलने से 30% battery drain हुआ है, next Galaxy M40 मे 2 घंड पबजी gameplay से drain हुआ है 44% battery क्योंकि अभी battery level है on 46% और यहां पर दूसरे phones में, हमें 4000 या फिर उससे ज्यादा battery capacity मिलता है, जहां पर M40 में है 3500 इमिज की battery, जिसके वज़े से battery drainage भी आपको इसमें ज्यादा दिखाई देगा, next Realme 3 Pro में test start करने से पहले battery level था on 94% और ना battery है on 66%, finally Note 7S में PUBG खेलने से पहले battery level था on 84% और अभी battery है on 49% जिसका मतलब है 35% battery drain हुआ है, Note 7S में 2 घंडा PUBG खेलने के बाद, दोस्तों जैसे आपने देखा Note 7 Pro, Realme 3 Pro, Note 7S में maximum graphics में PUBG काफी बढ़िया चलता है, yes M40 में अगर आप medium graphics में set कर देते तो आपको almost equal performance देखने को मि unfortunately battery drainage भी काफी ज्यादा हुआ है, अगर हम compare करें दूसरे phones के साथ, दोस्तों यह था PUBG gameplay comparison Note 7S, Realme 3 Pro, Galaxy M40, Note 7 Pro के बीच, और अगर मुझे एक phone को select करना है यहां से जिसमें मुझे सबसे बढ़िया लगा PUBG performance, तो I can say Realme 3 Pro की performance मुझे सबसे बढ़िया लगा है इन चार phones में, दोस् यहीत आचके वीडियो को पसंद आए, तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमने चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए, इसके साथ हमें इस वीडियो को end करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में